नमस्कार दोस्तों, इनकी एज थर्टी नाइन ईयर्स है। इन्होंने लिखा है 2016 में, यानी चार साल पहले, कर्ज में डूबा, एक बहुत बड़ी राहु रेखा ने काटा था, निकल नहीं पा रहा हूँ, एक करोड़ का कर्ज है, ख्याल है आसमान छूने के, पर अभी मानो जिंदा लाश हूँ। ये इनके वर्ड्स है। थोड़े साल जरूर आपके हाथ में संघर्ष के हैं, पर आप नसीब वाले हो कि आपको सन माउंट पर ईश्वर ने मछली साइन भी दी है, फिश साइन भी दी हुई है। तो जैसे तैसे आपका काम चलते रहेगा, पर थोड़े साल तो संघर्ष जरूर है, और वो कब तक है वो मैं आपको पूरा क्लियर कट बताने की कोशिश करता हूँ। पर आपका कामकाज चलते रहेगा और जब जब राहु रेखा आएगी और पेन आएगा। और वर्तमान में धन रेखा भी इतनी स्ट्रांग नहीं है कि मैं कहूँ कि आपका कर्ज अभी पूरा हो जाएगा, पर आपका कामकाज चलते रहेगा। केवल राहु रेखा के पीरियड में अब अपने रिस्क जो लेने की एबिलिटी है उसको थोड़ा सा कम कर देना, और वो लाइनों के द्वारा समझोगे तो आप अपने आप समझ में आ जाएगा। जब किसी व्यक्ति के हाथ में सीधी धनुषाकार रेखा हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये स्क्वायरिश पाम है और साथ में थोड़ा सा रेक्टेंगल भी है, तो सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होते हैं और मेहनती भी होता है व्यक्ति। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जिद होती है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति भी होता है। उंगलियां मोटी और साथ में अंदरूनी मंगल अच्छा है तो शारीरिक ऊर्जा भी अच्छी होगी। उंगलियां छोटी है तो फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। ये उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है, यानी गुरु की उंगली से बड़ी है, तो व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का होता है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी है तो बहुत आसानी से ले पाता है। ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब आपके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। जिस व्यक्ति के हाथ में बड़ी बड़ी बुध रेखाएं हो उनको आंख मूंद के कह दो कि बुढ़ापे में भी इनकम व्यवस्थित आती रहेगी। बुध पर्वत अच्छा है और लाइन है तो बिजनेस माइंड है व्यक्ति के पास, सुंदरता होती है, वाणी अच्छी होती है, मीठी होती है और बिजनेस सेंस तो भरपूर रहता है और दो चार भाषाओं के जानकार भी होती है ये लोग। बोलने ना आए तो समझ में तो जरूर आती है इनको। इनके सन माउंट पर देखे तो देखिए यहाँ पर ही ये साइन, ये 2016 के पहले 8-9 करोड़ का टर्नओवर कर रहे थे। तो ये एक साइन है। पर रेखाएं जब चेंज होती है तो व्यक्ति की जीवन शैली चेंज हो जाती है। एक यहाँ पर है, दो और ये तीन। तो इन साइनों की वजह से आपके पास जीवन में पैसे के लिए कभी रुकोगे नहीं। आप वो दिमाग में से चिंता निकाल दीजिए, पैसे के लिए आपका कभी काम अटकेगा नहीं। जब जब राहु रेखा आएगी आपको पेन आएगा, और जब तक आपकी धन रेखा खराब है तब तक आपको उतनी प्रोग्रेस नहीं मिलेगी जो पहले आप करते थे। अब चलते इनके यहाँ पर, यहाँ पर दो रेखा है। ऐसे लोगों को बेसिक नॉलेज तो अच्छा खासा होता है, लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं, पर इनको अपने बेसिक नॉलेज पर घमंड भी रहता है। कंटिन्यू चलने वाली लाइन है तो प्रोग्रेस मिलता रहेगा, और वो कब से कैसा है वो मैं जब फेट लाइन पर आऊँगा, धन रेखा पर, तब आपको स्पष्टता से बताऊंगा। पर है कंटिन्यू लाइन है, ये एक प्लस पॉइंट है आपके जीवन में। जुपिटर माउंट भी अच्छा है, तो सांसारिक और पारिवारिक जीवन व्यक्ति का अच्छा रहता है। कंटिन्यू चलने वाली लाइन है, ये कंटिन्यू प्रोग्रेस दिखाती है। और ये लाइन है, व्यक्ति अगर बहुत ज़्यादा नुकसान भी कर ले तो भी किसी दोस्त को या मित्र को भी बता दिया तो वो भरोसा नहीं करता इन लाइनों के कारण, यानी नाम खराब नहीं होने देती। ये लाइनों का सबसे बड़ा ये एडवांटेज है। और अगर ये स्क्वायर कंप्लीट होगा तो 32 के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी और 36 साल में व्यक्ति अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवा भावी और धार्मिकता, ये सारी वस्तुएं शो होती है।
अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है, तो शारीरिक ऊर्जा व्यक्ति में काफ़ी अच्छी रहती है। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। जब किसी से मिलता है तो व्यक्ति एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत पर कोई साइन तो नहीं है, पर काफ़ी उत्तम चंद्र पर्वत है। बहुत अच्छे परचेसर होंगे ये, बहुत अच्छे। पानी अच्छा लगता होगा, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगेगी। हंड्रेड परसेंट विदेश घूमने का अवसर मिलेगा आपको, हंड्रेड परसेंट। यहाँ लाइनें भी एक समय इस तरह से जा रही है और इंपोर्ट एक्सपोर्टरों के हाथ में लाइन होती है, वैसी लाइन भी है, पर यहाँ पर ट्रायंगल नहीं है। कहीं पर मुझे ट्रायंगल नहीं दिखा, नहीं तो मैं आपको कह देता कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भी काम भविष्य में करोगे, पर विदेश से संबंध तो आएगा आपका। और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है और रिफाइंड सोच होती है व्यक्ति की। यहाँ पर मनी ट्रायंगल भी बन रहा है, थोड़ा सा ओपन है और फिश साइन वालों को न भी बने तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर फिर भी मैं कहूँगा बुढ़ापे तक इतना जमा कर लोगे कि बुढ़ापा आसानी से गुजार सकोगे। ये लग्जरियस लाइन है, ये व्यक्ति को लग्जरियस लाइफ देती है। और शुक्र पर्वत अच्छा है, तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा रखना, ये सारा शो होता है। अब चलते हृदय रेखा पर। अब यहाँ पर ब्रेक है कि नहीं इसे देखने की ज़रूरत है, नहीं कंटिन्यू चल रही है, पूरी जुपिटर से घुमाव ले रही है। ये लोग भावुक होते हैं, इनका एक सबसे बड़ा माइनस पॉइंट है, पॉइंट होता है भावनाओं में निर्णय लेते, इनकी भावनाओं का लोग यूज भी लेते, ये भी देखा गया, क्योंकि व्यक्ति भावुक होता है तो उसका यूज भी लेते हुए देखा गया। पर स्वभाव से देवदूत की तरह होते, सबका भला करना ये इनकी फितरत होती है। और जवानी के दिनों में प्यार का प्रदर्शन करने वाले लोग भी होते हैं। एक दो लाइनें नीचे की तरफ जा रही है, मित्रों को सगे संबंधियों को पैसा देंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है लाइनें, और फ्लैट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है।
माइंड लाइन भी काफ़ी उत्तम है, पूरी जुपिटर से निकल रही है। तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है, जो इन्होंने शब्द भी यूज़ किया है, ख्याल तो आसमान छूने के थे पर अभी जिंदा लाश की तरह हूँ। तो ये आसमान छूने की तमन्ना वालों के हाथ में इस तरह की माइंड लाइन होती है और माइंड लाइन अति उत्तम है, कोई प्रॉब्लम नहीं। और ये एंड में फोर्क भी बन रहा है और ऊपर की तरफ भी देख रही है। और अगर ये पैरेलल लाइन होगी तो नींद से रिलेटेड इशू रहता है। और ये ऊपर देखती है, फोर्क होगा तो शार्प माइंड भी होगा, और ऊपर की तरफ देख रही है तो कोई ना कोई पैसा कमाने का गुणधर्म तो होता ही है। इस लाइन ने इनके जीवन में शहनाई बजाई एज ऑफ 26 में। 30 में भी एक लाइन आई थी जिसने इनको कोई ना कोई प्रॉब्लम दिया होगा। उसके बाद छोटी लाइन 32 में भी एक छोटी लाइन दी। इस लाइन ने इनको कर्जदार बनाया। ये एज ऑफ 35, यानी इन्होंने जो शब्द यूज़ किया 2016, यानी अब ये 39 के है, तो ये 35 साल की उम्र में इस रेखा ने काटा। उसके बाद भी एक रेखा है, ये होगी 2 साल के बाद, यानी 37 में इसने भी इनको डिस्टर्ब किया। और एक 38 या 39 के आसपास भी, भी वर्तमान में भी रेखा है और उसके बीच में भी रेखा है। तो जब कंटिन्यू किसी को मार लगती है तो यही कंडीशन होती है, पर यहीं पूरा नहीं होता। एक ये पीरियड में भी मार लगने वाली है, यानी 40, 41 और 42, या 40 से लेकर 41 या यहाँ तक आपको 2-3 मार लगेगी। तो आप मानसिक रूप से तैयार रहना, कोई बहुत बड़ा रिस्क लेने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद एक ऑफशूट है जो कोई ना कोई बेनिफिट दिलाएगा 45 के आसपास। 47 में एक छोटी सी राहु रेखा काट रही है और 51 में नियर एंड डियरर की डेथ है। और ये लाइन काट नहीं रही है, अगर काटती होगी तो आप अपने लेवल पर देख लेना। तो ये 56 की है, पर 99% ये काट नहीं रही है, क्योंकि उसकी इफेक्ट जीवन रेखा पर तो दिखे। उसके बाद एक छोटी सी राहु रेखा 59 में है और एक हल्की सी कट 67 में है। बस इतना डिस्टर्बेंस आपको जीवन में आएगा।
अब धन रेखा पर ही डायरेक्ट चलते, ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है, ये इन्होंने इनका थर्टी एट प्लस में इन्वेस्टमेंट हुआ है। अब सोचिए, मार पड़ने के बाद भी इन्होंने प्रॉपर्टी खरीदी है या इन्वेस्ट किया है, क्योंकि फिश साइन है हाथ में, पैसा घूमता है, कैसी भी परिस्थिति रही पैसा आता है, पैसे का फ्लो बना रहता है, कम या ज़्यादा, पर जितनी रिक्वायरमेंट होती है वो आ जाता है। ये सबसे बड़ा एडवांटेज होता है, यानी इतनी मार पड़ने के बाद भी व्यक्ति इन्वेस्टमेंट करता है। अब यहाँ पर भी देखिए तो यहाँ से ही लाइन बिगड़नी चालू हुई थर्टी सिक्स के आसपास से ही। अब ये कहाँ तक बिगड़ रही है वो भी देखने की कोशिश करते हैं। इस फोटोग्राफ के हिसाब से तो ये जो लाइन है ये अप टू फोर्टी नाइन तक खराब है। तो ऐसे लोगों को कम ग्रोथ मिलती है, पैसा तो कमाएंगे पर कम कमाएंगे, जो स्पीड मिलती है वो नहीं होती। और जो फ़ोन से मैं पसंद नहीं करता वो फ़ोन से इन्होंने फ़ोटो निकाले, यानी व्यक्ति चाहे, और ऐसा ये सेकंड बार हुआ है, व्यक्ति अगर दिल से काम करे तो साढ़े छः सौ, साढ़े छः हज़ार वाले फ़ोन से भी अच्छे फ़ोटो ले सकता है, पर केवल समझना चाहिए। ये देखिए यहाँ से ये लाइन बिगड़नी चालू हुई और यहाँ से बहुत ज़्यादा बिगड़नी चालू हुई, उसके पहले काफ़ी अच्छी थी। और ये जो सूर्य पर्वत की ओर देखती है तो इनका सेवा वाला ही कार्य है, इसी तरह के फील्ड में है। और यहाँ से देखिए ये थर्टी एट या थर्टी नाइन से ज़्यादा बिगड़नी चालू हुई, ये लाइन अप टू फोर्टी नाइन तक खराब है, फोर्टी एट या फोर्टी नाइन तक इतनी ग्रोथ नहीं मिलेगी इस लाइन से। पर यहाँ स्टॉप नहीं हो जाती चीज़, और यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट होगा, यानी पैसा कमाएंगे तब इन्वेस्टमेंट करेंगे। ये पीरियड होगा इनके जीवन का फोर्टी सेवन, और ये लाइन और निकल रही है। ये कोई नया व्यवसाय खुलेगा फोर्टी सिक्स के आसपास, एक आध साल प्लस माइनस, यहाँ से इनको ग्रोथ मिलनी ये लाइन देगी, और ये लाइन फोर्टी नाइन से ग्रोथ देगी अप टू फिफ्टी सिक्स तक। फिर ये छोड़ देंगे इस लाइन को और इसी लाइन पर कंसंट्रेशन करेंगे। और एक और व्यवसाय इनका चालू होगा एज ऑफ फोर्टी नाइन के आसपास, और वो अप टू एंड तक इनको कमाई देगा। और बाकी राहु रेखा जब जब आएगी उस समय पेन आएगा। ये मानसिक तैयारी रखना। केवल ये एक थोड़ी सी बड़ी लाइन है, जैसे ये लाइन है वैसी ये लाइनें है। तो जो मैं थर्ड फोर्टी के आसपास या फोर्टी वन के आसपास जो कट है, यहाँ पर और ज़्यादा टेंस आएगा। पर उसके बाद फिर एक ऑफशूट भी मिल रहा है आपको, तो यहाँ पर कोई बरकत भी मिलेगी आपको। तो आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं, जब जब राहु रेखा आएगी कोई नुकसान देगी, बाकी आपका काम चलते रहेगा। जो बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस है, मैंने जैसे जैसे फेट लाइन बताई उस पीरियड से आपको ज़्यादा प्रोग्रेस मिलना चालू होगा। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।